आज के जन में जातक सुन्दर, दानी, हाज़िए जन में जातक सुन्दर, दानी, हाज़िए हर बात में संतोस करने वाले, बैभोशाली, धनवान, बातचीत करने में निपुड, तरक शास्त्री, वैज्यानिक अभिरुचियों वाले होते हैं, ऐसे जातक अल्प मित्र समुधाय वाले, पशु पालन का सौक रखने वाले, उन्नती सील विचारधारा वाले, परंतु उन् चंद्रमा की यूति ब्रिहस्पती और सुक्र के साथ बनी रहेगी, मगर नक्षत्र बुद्ध का होगा, जिससे हर काम में आपके बुद्धिक उसल का परिचय मिलेगा, रुकते हुए काम भी सूजबुज से संपन होंगे, सरकारी सहयोग जारी रहेगा, कर्मचारियों को प्रोननती के उसर मिलेंगे, किसी समारव में सामील होने का मौका मिलेगा, चंद्रमा अपनी नीच राशी में ही आज भी चल रहे हैं, अपने सामान के प्रती सचेत्र हैं और वहन साउधानी से चलाएं, साथ ही मौसम संबन्धी संक्रमन से ग्रस्थ होने का अंदेशा बनत या किसी नए काम की सुरुवात नहीं करनी चाहिए अर्थिक लाव मन मुताबिक मिलता रहेगा और साजे दारी के प्रस्ताव लाव दायक रहेंगे, विद्याथियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिध्ध होगा, मगर वहन साउधानी से चलाएं अर्थिक लाव मन मुताबिक मिलता जाएगा और आपकी योजनाएं पूरी होगी निजी निवेश लाव दायक रहेगा, विद्याथियों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा, अध्यान अध्यापन में सफलता मिल सकती है, राज की ये मामलों में सही योग बना रहेगा, वयवाहिक मामले फलिभूत होंगे, मगर वहन साउधानी से चलाएं मिथुन डासि के जात्कों के लिए स्वास संबंदी संवेदल सिलता में कमी आएगी, आत्मिस्वास और रचनात्मक सक्रियता में भी सुधार होगा, कार योजनाओं में सार्थक पहल जारी रहेगी और सरकारी सही योग बना रहेगा, नौकरी करने वाले करमचारियों को प अधिकारी के प्रस्ताव लावतायक रहेंगे, नही कार्योजनाओं के बिष्तार का मौका मिलेगा, और विध्यार्थियों को अध्यन अध्यापन में सफलता मिलेगी, प्रयास जारी रखें करकराशिके जातकों को कारे छेत्र में सफलता मिलेगी अधिकारियों का सहयोग और सकारात्मक प्रेरना जारी रहेगी मगर आत्मिश्वास और मानसी कुर्जा प्रभावित होगी हालाकि रुगी हुई या अधुरी योजनाएं पूरी होगी सरकारी कामकाज में सहीयोग मिलेगा कारे बेवसाय में ब्यस्तता बनी तहेगी साजेदारी में लाव संभाव है नीजी निवेश लावदायक रहेगा आर्थिक पक्ष मजबूत होगा और संतान संबंधी बाधायें खत्म होंगी बिद्याथियों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी और प्रयास पूरे होंगे मगर स्वास संबंधी सावधानिया पेक्षित है सिंग राशी के जातकों को कारे छेतर में बिस्तार होगा और लाव की स्थिति आपकी कारे छमता के उपर निर्भर करेगी हाला कि प्रयासों में सहयोग मिलेगा आत्मिश्वास में बिद्धी होगी मगर सार्थक पहल आवस्थक है नई कार्योजनाओं के प्रस्ताव मिल सकते है सासन सत्ताव अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा और रुके हुए सरकारी कामकाज संपन होंगे मगर स्वास संबंधी जटिलताओं पर ध्यान रखना चाहिए पारिवारिक दायत की पूर्दी होगी नीजी निवेश और साजह दारी लावजायक होगी वैवाहिक मामलों के लिए आज का दीन अनकूल रहेगा आध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी और प्रयाश सारत्क होंगे गन्या राज के जातों का स्वास संबंधी मामलों में सुधार के सार्थ साथ बित्तिय मामलों में सुधार होगा मगर मानसिक दवाओ, मन में नकारात्मक विचारों का उठना, मा के स्वास्त की चिंता संभावित है घरेलू चिंता लगी रहेगी, हलाकि ब्यावसाइक मामले अनकूल रहेंगे और आठिक लावमन मुताविक मिलता रहेगा दैनिक जीवन की क्रियासिलता में थोड़ा उतार चड़ा होने के बाद भी आज का दिन आपके प्रयासों को सफल बनाने में सही योग करेगा मित्रव संभंधियों से सही दिशा निर्देश जारी रहेगा, बिद्याथियों के लिए आज का दिन सम्मान्य होगा अध्यान अध्यापन में प्रयास जारी रखें, मौसम संबंधी सावधानी बनाए रखें और वैवाहिक मामले अनुकूल रहेंगे तूला राशी वाले जात्कों के लिए सेहत और आंतरिक उर्द्या के छेत्र में सही योग मिलेगा मगर ब्यावसाइक योजनाओं के प्रती मन में उतार चड़ाव जारी रहेगा इस दोरान अपनी योजनाओं में लिये गए कुछ निरणे लाफधायक रहेंगे मगर कुछ मामलों में देरी की संभावना भी बनती है ब्यावसाइक मामलों में नकरात्मक विचारों से दूर रहें नीजी निवेश लाफधायक रहेगा आठिक लावाव के मेहनत के अनुसार मिलता रहेगा अध्यान अध्यापन के लिए समय उनकूल है रुके हुए या विबादित मामलों में सावधानी या पेक्षीत है वैवाहिक मामले सफल रहेंगे मगर वाहन सावधानी से चलाएं ब्रिष्टे करासी के जातकों को मानसे की स्थिरता के साथ-साथ धैर्य और सहियम की आवसकता है वाणी में उगरता कार्यो जनाव में जल्दबाजी और व्यगरता संभावित है चंदर्मा बुद्ध के नक्षत्र में चल रहे हैं जिससे भावनात्माक पहलू के सही निरने लेने में कमी और आत्मिश्वास में उतार चढ़ाव के इस्तिती बनी रहेगी नीजी संबंधों और पारिवारिक सलाह की प्रिणा लेते हुए कार्यो जनाव को संपन करें सफल रहेंगे वैवाहिक प्रयास सार्थक होंगे आर्थिक पक्ष सामान रहेगा विद्यार्थी अध्येन अध्यापन में प्रयास जारी रखें और वाहन सावधानी से चलाएं धनु राशिवाले जातकों को अत्यधिक उर्जा के साथ उतावलापन और अनावसेक तर्क करने की प्रवरित्ती महसूस होगी आपका उर्जास तर बढ़ा हुआ रहेगा मगर उगरता के साथ हमाड़ी में प्रखरता परिलक्षित होगी अनावसेक उत्यजना का दोर आता रहेगा अपने आपको धैरी और संयम के साथ नियंतित करना चाहिए कारेच्षेत में रुकावट और गडवडी का अंदेशा भी बनता है जबकि आथिक लावसे अधिक खर्च की स्थित्ती भी संभावित है सिक्षा प्रत्योगता के लिए समय अनुकूल है अध्यन अध्यापन में लाव मिलेगा वयवाहिक मामलों में सफलता मिलेगी और यात्रा के दोरान अनावसे खर्च वाद वीबाद और चोट लगने का संकेत मिलता है मकर राशी वाले जात्कों को कारेच्षेत में सफलता और आठिक लाव में सहायता मिलती रहेगी चंद्रमा के बुद्ध के नक्षत्र में होने से क्रिया सिलता कामों में सफलता और आत्मिश्वास में बिद्धी मगर स्वास संबंधी संवेदन सिलता बनी रहेगी नीजी संबंधों में जटिलताएं संभावित हैं अनावसे खर्च का योग भी बनता है हाला कि अपनी योजनाओं को कुशलता से नियंतित करते रहेंगे मगर परिस्तितियों को ध्यान में रखते हुए आत्म संयम आवशक होगा परिजनों से यही मानसिक विरोध हो सकता है आठिक पक्ष सामाने रहेगा अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी पारिवारिक, सुख, सौहाद और नीजी सम्मंदों में ताल मेल बनाएं रखने चाहिए कुम्बराश के जात्मों के लिए कारेशेत्र की सकरियता, आत्म बिश्वास में ब्रिध्धी और रचनात्मक प्रयासों में सफलता का संकेत मिलता है हाला कि ब्यावसाइक प्राथमिक्ताओं के आधार पर काम करने का प्रयास करें आपकी अस्पस्थ सोच और बुद्धी कोसल का इस्तेमाल लावदायक उदेर से पैदा कर सकता है आर्थिक लावसामान रहेगा बिवादित योजनाओं में समझावता करना लावदायक रहेगा सासन सत्ता वाधिकारियों का सहयोग बना रहेगा धार्मिक भावना बल्वती होगी सामाजिक ब्यस्तता बढ़ी रहेगी और पारिवाद एक सुख सवार्द में रिद्धी होगी मीन राशिक के जात्कों के लिए आर्थिक लाव के इस्तिति मन मुताबिक बनी रहेगी रुके हुए काम संबन होंगे धैर और संयम से काम लेते हुए कारेच्षेत में लगे रहें सफल रहेंगे नई कार्योजनाओं में सफल सुरवात संभव है नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा पारिवारिक सहयोग और प्रेरणा जारी रहेगी और साजेदारी के काम लावदायक रहेंगे मगर कुछ कामा में नकारात्मक भावना भी पैदा हो सकती है जिससे आपकी काम करने की छमता प्रभावित होगी हाला कि वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलेगा और सफलता संभावित है आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाएद